तो और भाई क्या हालचाल सबका, Journey Towards Avatar 2 के दूसरे एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां हम लोग Avatar यूनिवर्स के हर छोटे से छोटे हिडन डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। इस सीरीज के पहले एपिसोड में हमने Na'vi के प्लेनेट Pandora के बारे में जाना। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप आई बटन में क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे उस कंपाउंड के बारे में जिसकी वजह से ह्यूमंस और Na'vi के बीच कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट होता है। तो बिना ज़्यादा सस्पेंस बनाते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। करोड़ों साल पहले हमारे सोलर सिस्टम से 4.37 लाइट ईयर्स दूर अल्फा सेंटरी सिस्टम के प्लैनेट्स और मून्स का फॉर्मेशन हो रहा था। उनमें से एक प्लैनेट था पॉलीथीमस और उसके 14 मून्स में से एक मून था Pandora, जो कि उस समय स्टिल मॉल्टन स्टेट में था। कहते हैं कि उसमें जाके एक मास साइज की स्टेलर बॉडी टकराती है और Pandora का आयरन निकल कोर डिस्टर्ब हो जाता है, जिसके बाद वहाँ पे टेम्परेचर और प्रेशर बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से यहाँ की फोर्स पॉलीथीमस की इंटेंस मैग्नेटिक फील्ड से इंटरेक्ट करती है एंड एज अ रिजल्ट एक ऐसे कंपाउंड के फॉर्मेशन की कंडीशंस तैयार होती है जो ह्यूमंस के लिए बहुत वैल्यूएबल होता है, जिसको आगे चल के नाम दिया जाता है unobtanium. अब जैसा कि unobtanium के नाम से ही पता चलता है कि इसका मतलब होता है एक ऐसा एलिमेंट या कंपाउंड जिसको पाया ना जा सके, यानी कि उसे ऑब्टेन ना किया जा सके। रियल लाइफ में भी scientists अगर किसी कंपाउंड को unobtanium कहते हैं तो इसका दो मतलब होता है। एक, ये कंपाउंड एक्सट्रीमली रेयर है। दूसरा, ये कंपाउंड कुछ स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज पॉजेस करता है जो किसी और कंपाउंड में मौजूद नहीं है और जिसकी वजह से एक डिजायरेबल आउटकम मिलता है। Avatar यूनिवर्स में unobtanium energy के सुपर कंडक्टर की तरह काम करता है। इसकी कीमत 20 मिलियन डॉलर्स पर किलोग्राम होती है और अगर इसे अर्थ में ले जाके रिफाइन कर दिया जाए तो इसकी कीमत 40 मिलियन डॉलर्स पर किलोग्राम हो जाती है। अब आपको भी समझ में आ रहा होगा कि unobtanium ह्यूमंस के लिए इतना वैल्यूएबल क्यों है। Pandora का एटमॉस्फेयर ह्यूमंस के लिए टॉक्सिक है, तो उनको स्पेशल एक्सोपैक का यूज़ करना होता है जिसकी वजह से वो वहाँ पे सांस ले सके और इस कंपाउंड को माइन कर सके। ह्यूमंस इसको माइन करके हेल ट्रक नाम के एक व्हीकल में ले जाते हैं जो कि Pandora की कंडीशंस के हिसाब से ही बनाया गया है। वो unobtanium को लेके हेल्स गेट में जाते हैं जहाँ पे ह्यूमंस रिसाइड करते हैं और फिर इसको वेलकाइली शटल के through ISV venture star spaceship में पहुंचाते हैं, जहां से ये सप्लाई अर्थ के लिए एक्सपोर्ट होती है। इस पूरे प्रोसेस की जिम्मेदारी RDA को मिली होती है, यानी कि रिसोर्स डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन। ये एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी पॉलिटिकल और फाइनेंशियल पावर अर्थ की कई गवर्नमेंट से भी ज़्यादा होती है। मैं जल्द ही इस पर एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगा ताकि आप RDA के बारे में और डिटेल्स में जान सकें। अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है और आप इसको एंजॉय कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मुझे Avatar यूनिवर्स पे और वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिले। अगर कुछ और प्रॉपर्टीज़ की बात की जाए तो unobtanium एक ऐसा सुपर कंडक्टर है जिसके पास एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है, जबकि अर्थ के दूसरे सुपर कंडक्टर्स मैग्नेटिक फील्ड को रिपेल करते हैं। यही नहीं, बाकी सुपर कंडक्टर्स के कंपैरिजन में unobtanium एक स्टेबल क्वासी क्रिस्टल की तरह बिहेव करता है, जिसके एटम्स एक ऑर्डरली पैटर्न में अरेंज होते हैं। unobtanium सभी सुपरकंडक्टर से एफिशिएंसी और स्टेबिलिटी के मामले में 1000 टाइम्स आगे है। और तो और unobtanium में एक मैग्नेटिक फील्ड को भी कंटेन किया जा सकता है। अब एक सवाल आता है कि जब ये कंपाउंड इतना वैल्यूएबल है तो scientists ने इसी के जैसे कंपाउंड बनाने की कोशिश क्यों नहीं की? तो इसका जवाब है, अर्थ में unobtanium जैसे कंपाउंड बनाने की कोशिश तो की गई थी, बट RDA ने उसको अपने पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की मदद से रोक दिया था। ऐसा भी कहा जाता है कि RDA ने कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंड्स देके इस पे लगाम लगाई। Pandora में unobtanium एक खास जगह में पाया जाता है जिसे कहते हैं हैलेलुया माउंटेन्स, जो कि ऐसे माउंटेन्स होते हैं जो हवा में फ्लोट कर सकते हैं। इसके पीछे का कारण है Pandora और पॉलीथीमस में मौजूद मैग्नेटिक फील्ड का ओवरलैप। इस ओवरलैप की वजह से कई फ्लक्स कॉन्स की फील्ड्स बन जाती हैं। फ्लक्स कॉन्स यानी कि वो जगह जहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का इन्फ्लुएंस सबसे ज़्यादा होता है। ये फील्ड्स उनके साथ इंटरेक्ट करती है जहाँ पे unobtanium की कॉन्सेंट्रेशन हाई होती है। As a result unobtanium rich formations in field से अट्रैक्ट होकर हवा में चले जाते हैं और ताकि ये स्पेस में ना जा पाए इसलिए काउंटर मैग्नेटिज्म का फॉर्म जिसे क्वांटम लॉकिंग कहा जाता है वो इन फॉर्मेशंस को होल्ड किए रहते हैं। इसी तरह के रिच unobtanium फॉर्मेशंस को हैलेलुया माउंटेन्स कहते हैं। ह्यूमंस के लिए unobtanium इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आईएसवी वेंचर स्पेसशिप के ट्रांसपोर्टेशन में जो एनर्जी लगती है उसको अफोर्ड करने के लिए इसका यूज होता है। यही नहीं, अर्थ की ट्वेंटी सेकेंड सेंचुरी की इकोनॉमी पूरी तरह से unobtanium पर निर्भर करती है। वहीं Na'vi के लॉस और उनका Pandora के एनवायरनमेंट के साथ स्पिरिचुअल कनेक्शन उन्हें इसको माइन करने की इजाज़त नहीं देता है और इसी वजह से ह्यूमंस और Na'vi के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है। तो यही थी unobtanium की पूरी गाथा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके बताइए कि आप Avatar यूनिवर्स पे और कौन-कौन से वीडियो देखना चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।